दोस्तों, आज है 10 अक्टूबर और आज Rajnikanth साहब की Amitabh बच्चन जी के साथ एक बहुत ही बढ़िया फिल्म रिलीज हुई है, जिसे आज ही हमने थिएटर पर देखा है। और हमारा कैसा एक्सपीरियंस रहा, मैं बिल्कुल आपको अपनी ऑनेस्ट ओपिनियन दूंगा। मैं बिल्कुल भी इस चीज़ में नहीं जाऊंगा कि Rajnikanth सर की मूवी है तो फिल्म बहुत ही अच्छी होगी। बहुत टाइम बाद दोनों सुपरस्टार का कोलैबोरेशन हो रहा है, Amitabh बच्चन और Rajnikanth सर एक साथ हमें एक ही फ्रेम में दिखाई दे रहे हैं। तो मतलब मेरे अंदर वो एक फैन वाला इमोशन तो है, लेकिन वो इतना ज़्यादा मेरे ऊपर हावी नहीं होता किसी भी एक्टर को लेकर कि मैं उसकी अच्छाई या बुराई नहीं दे पाऊँ ढंग से। तो मैं बिल्कुल आपको डीपली एनालाइज करके बताऊंगा कि इस फिल्म में क्या अच्छा और क्या बुरा है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि देखो, Rajnikanth साहब की जब भी कोई फिल्म हम देखते हैं ना, तो उसमें मास मतलब एक वो सीन आपको दिखाई देते हैं, फाइटिंग सीन हो या कुछ भी हो, भले ही उनका कुछ सर पैर हो नहीं हो, वैसे भी साउथ की फिल्में इस चीज़ के लिए तो बदनाम है ही कि वहां पर जो भी एक्शन होता है वो ओवर the top जाता है, मतलब उसमें कुछ भी आपको रियलिस्टिक नहीं लगेगा। और इस फिल्म में तो स्लो मोशन इतना ज़्यादा भर भर के उन्होंने दिखा रखा है हर चीज़ में, जिसका कोई मतलब जवाब ही नहीं है भाई। तो मतलब आप देखोगे स्टार्टिंग से जब आप फिल्म देखने बैठोगे तो आपको लगेगा कि ये जो फिल्म है ना, मतलब जैसे नॉर्मल फिल्म होती है एक्शन की, मार धाड़ की, जिसका कोई सर पैर नहीं होता, तो कुछ उस टाइप की फिल्म है। लेकिन जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है और जब वो अपने मेन ट्रैक पर आती है, जो उस फिल्म का जो मेन ट्रैक है, जहां पर एक लड़की की कहानी को दिखाया गया है कि वो किस तरह से गरीब बच्चों की हेल्प करती है और एजुकेशन के ऊपर, मतलब एक एजुकेशन इसमें मेन सब्जेक्ट रखा गया है कि हमारे देश में एजुकेशन की कितनी इंपॉर्टेंस है और उस एजुकेशन का फ़ायदा उठाकर जो बहुत बड़ी बड़ी ऑनलाइन कोचिस है और जितने भी मतलब ऑनलाइन लोग बैठे हैं आज की डेट में, आपको पता है सब ऑनलाइन हो गया है, तो ये लोग किस तरह से मैनिपुलेट करते हैं और गरीब बच्चों को किस तरह से ठगते हैं, तो उस पर मेन मतलब कंसेप्ट है फिल्म का जो आपको फिल्म में देखने को मिलेगा। और जिस लड़की की यहाँ पर मतलब दिखाया जाता है कि उस लड़की के साथ जो भी गलत होता है, आपने ट्रेलर में थोड़ा बहुत देखा ही है हिंट में, तो कुल मिलाकर मतलब मैं बहुत ज़्यादा स्पॉइलर आपको यहाँ पर नहीं दूंगा, बस ये बता सकता हूँ कि जो फिल्म की एक मेन जो एक टैगलाइन शुरू होती है जहाँ से, मतलब मेन प्लॉट जहाँ से शुरू होता है फिल्म का, वहाँ से ये फिल्म जो रफ्तार पकड़ती है और जो ये फिल्म फिर आपको कहीं भी ये बोर नहीं होने देती। तो फिर फिल्म की जो छोटी मोटी कमियां हैं, जैसे मैंने आपको बताया जो Rajnikanth साहब का over the top action scene है वो थोड़ा सा हमें अजीब लगता है, और वो भी उस इस उम्र में वो इस तरह का सीन देते हैं या करते हैं, क्योंकि सब आपको पता है आजकल टेक्नोलॉजी इतनी हाई फाई हो गई है, तो वीएफएक्स वगैरह का कमाल है। बाकी Rajnikanth साहब कभी भी अपनी एज को छुपाते नहीं है, कभी भी वो पब्लिक मीडिया में जाते हैं तो वो बिल्कुल जैसे वो दिखते हैं रियल लाइफ में, पर्दे के पीछे बिल्कुल वो वैसे ही नजर आते हैं। लेकिन फिल्म में एक हम भी समझते हैं कि भाई उन्हें एक, एक मास हीरो दिखाना है और अपनी एज के हिसाब से उन्होंने बहुत अच्छा रोल किया है, मैं ये कहना चाहूँगा। लेकिन सबसे ज़्यादा जो आपको सरप्राइज करेगा एक्टिंग के मामले में, ना तो वो Amitabh बच्चन है ना Rajnikanth सर है, वो है Fahad Fazil, जो एक मलयालम एक्टर है। और क्या कमाल की एक्टिंग किया भाई उस बंदे ने यार, मतलब बहुत ही गजब यार, शानदार। मतलब पुष्पा के बाद अगर आपको सच में कोई फिल्म Fahad Fazil की देखनी है ना यार, जिसमें लगे कि हाँ बंदे ने कुछ काम किया है, तो भाई ये फिल्म देखो भाई। उस बंदे का रोल देखकर मतलब मेरा मन खुश हो गया और बहुत ही बढ़िया रोल है। मतलब सबसे ज़्यादा जो आपको आपके जहन में रहता है या सबसे ज़्यादा जो आपकी फीलिंग जुड़ती है जिस कैरेक्टर से, वो Fahad Fazil है। तो आप देखोगे जब फिल्म में तो सबसे ज़्यादा तारीफ जब आप थिएटर से निकलोगे तो उसी कैरेक्टर की करते हुए निकलोगे।
इसके अलावा अमिताभ बच्चन का रोल भी हम सबको पता है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं उन्हें एक एंटी उसके ऊपर तौर पे दिखाया कि एंटी हीरो के कि वे Rajnikanth साहब के वो अपोजिट हैं, क्योंकि इसमें यहाँ पर वो Rajnikanth साहब होते हैं एनकाउंटर स्पेशलिस्ट और वो एक ह्यूमन को प्रोटेक्ट करने वाले, जो ह्यूमन कम्युनिटी से मतलब एक दिखाते हैं ना कि हम मानव अधिकार की बात करने वाले, ह्यूमन प्रोटेस्ट की भाई आप कैसे ऐसे उल्लंघन कर रहे हो, कानून व्यवस्था को कैसे अपने हाथ में ले रहे हो, तो उस तरह का उनका रोल है यहाँ पर और एक अच्छा रोल है। मतलब अमिताभ बच्चन ने भी अपना रोल अच्छा किया, लेकिन मुझे एक कमी यहाँ पर क्या खली कि हिंदी की जो डबिंग है ना वो ढंग से सिंक्रोनाइज नहीं की उन्होंने। है तो अमिताभ बच्चन की डबिंग, लेकिन अमिताभ बच्चन की जो डबिंग है शायद जब उन्होंने फिल्म का शूट किया था तब उन्होंने हिंदी में डायलॉग नहीं बोले, शायद किसी और लैंग्वेज में बोले, ये मैं नहीं जानता। बट यहाँ पर अगर आप स्टार्टिंग में के सीन में ही देखेंगे जब वो बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो वहां पर जो उनकी लैंग्वेज है वो पूरी तरह से सपोर्ट नहीं करती, वहां पर वो सिंक्रोनाइज आपको दिख जाएगा कि डबिंग के अंदर ना मतलब ऊपर नीचे जा रही है डबिंग, तो वो थोड़ा सा मुझे अजीब लगा देखने में और ये चीज़ आप बाद में भी नोटिस करेंगे कई फ्रेम में। तो बाकी ओवरऑल फिल्म बढ़िया है और जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर Rajnikanth साहब के साथ साथ जो फिल्म का मेन हीरो है वो उसका है कंसेप्ट, फिल्म की जो स्टोरी है वो इसकी सबसे बड़ी हीरो है और वो कहीं ना कहीं आपको अपने से कनेक्ट करती है। तो आप इमोशनली भी फिल्म से जब बाहर निकलते हैं तो कुछ लेकर निकलते हैं और कुछ आपको लगता है कि नहीं यार ये जो इन्होंने फिल्म में मैसेज दिया है बहुत अच्छा मैसेज दिया है और शायद हम में से बहुत सारे लोग अपने जीवन में कुछ ऐसी प्रेरणा भी लें। तो ओवरऑल मतलब मुझे फिल्म बहुत पसंद आई और मैं इस फिल्म को देना चाहूँगा पाँच में से साढ़े तीन स्टार, क्योंकि मैंने बताया फिल्म बहुत बढ़िया है, हर तरह से मुझे कहीं निराश नहीं किया फिल्म ने। और कल दो फिल्में आ रही हैं तो हम उनके भी रिव्यू ज़रूर करेंगे, क्योंकि अब मैं कोशिश करूंगा कि बहुत टाइम से मैं फिल्मों के रिव्यू नहीं कर पा रहा था किसी कारण से, बट अब दोबारा से उन चीज़ों को मैं कंटिन्यू करूं। तो अगर आप लोग अपना ऐसे ही प्यार देंगे हमारे ऑनेस्ट रिव्यू के लिए तो हम ज़रूर आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट रिव्यू में। Bye bye, take care.